चाहिए कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के अंदर योगी राज चल रहा है, उससे और तो और भारतीय जनता पार्टी वाले खुद नाखुश हैं। <clears throat> सोचने वाली बात है कि किस तरीके से मीडिया में प्रोजेक्ट किया जाता है, भारतीय जनता पार्टी वाले आप लोगों को बोलते दिखते हैं, सोशल मीडिया में जिस तरीके से बातें की जाती हैं और हकीकत उस बात से कितनी परे है, कितनी दूर है। आइए इसका एक छोटा सा मुआयना किया जाए। आपको पता है कि 2017 में उत्तर प्रदेश के अंदर सरकार बदली और yogi adityanath, अजय सिंह बिष्ट चीफ मिनिस्टर बने। भारतीय जनता पार्टी की क्लियर मेजॉरिटी के साथ सरकार है उत्तर प्रदेश के अंदर, लेकिन क्या सब कुछ ठीक है? क्या सब कुछ हेल एंड हार्टी है? क्या सब कुछ खुशी खुशी चल रहा है? नहीं, ऐसा नहीं चल रहा। कि हकीकत में उत्तर प्रदेश में नॉट एवरीथिंग इज राइट, हर कुछ ठीक ठाक नहीं है, हर कुछ ठीक ठाक नहीं है। क्यों? क्योंकि जिस तरीके से मैंने उत्तर प्रदेश के कई जिलों में खुद अध्ययन किया, जा करके लोगों से मिला, भारतीय जनता पार्टी के लोगों से मिला, RSS के लोगों से मिला, कांग्रेस के लोगों से मिला, समाजवादियों से मिला, बीएसपी वालों से मिला, और तो और आम लोगों से मिला, उसमें से जो निकल के आता है वो मैं आज आपके सामने पेश करना चाहता हूं। <clears throat> सुनने में बड़ा अजीब लगेगा कि भारतीय जनता पार्टी जो है, उनके जो चीफ मिनिस्टर हैं yogi adityanath, उससे उत्तर प्रदेश के BJP के लोग कैसे खफा हो सकते हैं। वो इसलिए खफा हो सकते हैं क्योंकि मान के चलिए कि भारतीय जनता पार्टी में yogi adityanath शुरू से नहीं थे। उन्होंने अपना राजनीतिक करियर जो शुरू किया था वो अपने स्पिरिचुअल फादर यानी कि योगी अवैधनाथ, जो कि गोरखधाम के मठ के स्पिरिचुअल फादर हुआ करते थे, उनके अधीन रह के शुरू किया था। महंत अवैधनाथ अपने जमाने में एमएलए रहे। किस पार्टी से? किस पार्टी से? हिंदू महासभा से, BJP के नहीं थे। और उसके बाद आगे बढ़ते हुए जब हिंदू महासभा को बैन कर दिया गया, तब ये लोग BJP में आए। यानी कि yogi adityanath, अजय सिंह बिष्ट ओरिजिनली BJP का नहीं है। ओरिजिनली वो भाई साहब जो हैं वो हिंदू महासभा के। <clears throat> ये बात आप लोगों को इसलिए पता होनी चाहिए क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी राजनीतिक दल है जिसमें लगभग लगभग कैडर बेस्ड RSS का जो सिस्टम होता है उसमें से आए हुए लोगों को ही फायदा दिया जाता है, चाहे वो मंत्री पद हो, चाहे वो कॉरपोरेशन के अंदर कोई पद देना हो, चाहे कमेटियों में या राज्यसभा में या लोकसभा में। टिकट तक नहीं दिए जाते जो लोग उनकी पार्टी के, उनके RSS के कैडर से नहीं होते। बहुत कम चुनिंदा लोग होते हैं, बहुत कम चुनिंदा लोग, जैसे कि yogi adityanath, जैसे केशव प्रसाद मौर्य, जो उनकी RSS के कैडर से नहीं आते फिर भी उन्हें टिकट दिया जाता है, पद दिया जाता है। बहुत कम चुनिंदा लोग होते हैं और वो भारतीय जनता पार्टी मजबूरी में करती है।
इसलिए यह भी समझना जरूरी है कि जब भारतीय जनता पार्टी RSS के आए हुए कैडर्स को आगे नहीं बढ़ा पाती, तब मजबूरन उसको किसी ऐसे व्यक्ति का साथ लेना या देना पड़ता है जो RSS से ना आया हो। जो पार्टी प्रधानमंत्री का उम्मीदवार का चेहरा दिखा करके आप लोगों के वोट लूटती हो, उसने 2017 में अपने सीएम पद के उम्मीदवार का चेहरा तक नहीं बताया था कि कौन बनेगा। वो इसलिए क्योंकि भारतीय जनता पार्टी उस समय डिवाइडेड थी अंदर से। उन्हें यह नहीं पता था कि उनका जो सीएम पद का कोई अगर चेहरा दिखा दिया जाएगा वो कुछ कर भी पाएगा या नहीं कर पाएगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश में मान के चलिए कोई बड़ा चेहरा BJP के पास है ही नहीं, कोई नहीं है। ना RSS का कोई बड़ा चेहरा है, ना भारतीय जनता पार्टी का कोई बड़ा चेहरा है। अगर कोई चेहरा था उनके पास तो शायद yogi adityanath था, लेकिन उसको भी इन्होंने सीएम पद का उम्मीदवार नहीं दिखाया था। और वो इसलिए क्योंकि अगर उसका नाम पहले दिखा दिया जाता, अगर उसका नाम पहले दिखा दिया जाता तो हो सकता है कि RSS वाले उसको इतना सपोर्ट करते ही नहीं, नहीं करते। इसलिए 2017, इसलिए मैंने याद दिलाया उन लोगों को जिनको नहीं पता है कि 2017 के जब चुनाव हुए थे असेंबली इलेक्शन उत्तर प्रदेश के, तो उसमें भारतीय जनता पार्टी पहली बार ऐसा हुआ था कि कोई भी सीएम पद का उम्मीदवार का चेहरा उन्होंने दिखाया नहीं था। उन्हें पता था कि yogi adityanath का या किसी और का चेहरा दिखाया जाएगा तो वोटर डिवाइड हो जाएगा और समाजवादी पार्टी दोबारा जीत जाएगी। ये हकीकत थी उनके कैलकुलेशंस में। इसलिए यह मान करके चलिए कि जब इस समय पिछले 3 साल से ऊपर हो चुका है भारतीय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में है, लेकिन हालत यह है कि BJP वाले जो हैं वो yogi adityanath से और उसकी कार्यशैली से नाखुश हैं। बात है, लॉकडाउन जब आया उससे कुछ 2-3-4 महीना पहले की बात है, 2019 की मैं बात कर रहा हूं, लगभग एक सौ, वन हंड्रेड एमएलए BJP के उत्तर प्रदेश में yogi adityanath के सामने धरना पे बैठना चाहते थे। याद है ना आपको, लोनी से लेकर के इलाहाबाद के जितने भी ये एमएलए थे ये सब उसके खिलाफ धरने पे बैठना चाहते थे, इसलिए क्योंकि yogi adityanath ने इन भारतीय जनता पार्टी के विधायकों की ये हालत कर दी है यूपी में कि उस जिले का प्रशासन उन चुने हुए विधायक की बात सुनना नहीं चाहा, क्योंकि yogi adityanath ने कह रखा है कि जो भी होगा मेरे थ्रू होगा। इस वजह से 100 से अधिक हाल में भी भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश के विधायक जो हैं yogi adityanath से खफा नहीं, नाखुश हैं। और ये वो सारे के सारे विधायक वो लोग हैं जो RSS के कैडर से निकले हैं, भारतीय जनता पार्टी में अपना मार्क बनाया है, उसके बाद चुनाव जीते हैं और आज विधायक हैं। अब आप सोचिए, लगभग एक तिहाई, लगभग 1/3 जब भारतीय जनता पार्टी की विधानसभा में जो स्ट्रेंथ है उत्तर प्रदेश की, जब वही अपने मुखिया से दुखी हो, जब वही अपनी मुखिया से नाखुश हो, तो बात कैसे बनेगी? पहली बात। दूसरी बात, क्या किया है yogi adityanath ने उत्तर प्रदेश के लिए? क्या किया? कोई एक बात गिना दीजिए। मीडिया की रिपोर्ट मत दिखाइएगा। मीडिया की रिपोर्ट खाली बटर लगाने के लिए होती है ब्रेड के ऊपर और फिर खाने के लिए, वो सब बेकार है। किसी ने सर्वे करा दिया, किसी ने कुछ करा दिया, 400-500 लोगों से, 1000 लोगों से पूछ के। 25 करोड़ की जनसंख्या का राज्य है उत्तर प्रदेश। छोटी छोटी बातें बता रहा हूं। रोमियो स्क्वाड, अभी वैलेंटाइन डे गया, 3 साल से ऊपर हो गया, बड़ा रोमियो स्क्वाड आया था इस देश के अंदर उत्तर प्रदेश में। किसने लाया था? yogi adityanath ने। कहां है वो रोमियो स्क्वाड? 3 साल हो गए उत्तर प्रदेश में चीफ मिनिस्टर बने हुए, 3 साल से अधिक। आप जानते हैं गन्ने की एमएसपी नहीं बढ़ाई, राज्य का अधिकार होता है एमएसपी घटाना बढ़ाना। 3 साल हो गए, एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमतें बढ़ाते जा रहे हैं और अनपढ़ गंवार अंधभक्त जितने भी हैं बेवकूफ, ये उसकी बात फिर भी तारीफ कर रहे हैं कि वाह मोदी जी ने कीमतें बढ़ा दी। और यहां पे एक ऐसा yogi adityanath है जो 3 साल से अधिक समय हो गया है, 3 बजट निकाल दिए उसने, किसानों के लिए गन्ने की एमएसपी में एक पैसा वृद्धि नहीं करी। इस बात से उत्तर प्रदेश का किसान खफा है कि जब खेती प्रधान राज्य होने के बाद जब आप किसानों की तरफ और किसानों के बेटरमेंट की तरफ काम नहीं करते हैं मिस्टर yogi adityanath, तो आपकी सरकार उड़ाने के लिए तो अकेला किसान ही काफी है। लेकिन इस बात से नाखुश भारतीय जनता पार्टी के खुद के नेता भी हैं। उदाहरण के तौर पे हाल में पिछले 1.5 साल से ये चल रहा है, क्योंकि माफ कीजिएगा लेकिन उत्तर प्रदेश में जातिवाद बहुत है, धर्मवाद तो है ही, जातिवाद बहुत है। आप जानते हैं उत्तर प्रदेश में 3 चीफ मिनिस्टर हैं, एक मेन और 2 डिप्टी। Yogi adityanath उर्फ अजय सिंह बिष्ट जो के चीफ मिनिस्टर हैं, उनके एक डिप्टी सीएम हैं दिनेश शर्मा जो कि RSS के कैडर से आए हैं, और हां क्योंकि यूपी में जातिवाद चलता है तो ब्राह्मण भी हैं। और तीसरे हैं केपी मौर्य। मौर्य साहब जो हैं वो बहुजन समाज पार्टी के थे, कभी किसी टॉपिक पे उनको बात करते हुए देखा नहीं, जब देखो 24 घंटा सिर्फ एक ही बात होती है, yogi adityanath. यानी कि वो व्यक्ति जो कि RSS के कैडर से नहीं आया है yogi adityanath, जो भारतीय जनता पार्टी में मजबूरन सीएम बनाया गया है yogi adityanath, नहीं तो वो कम से कम 100 एमएलए तोड़ करके ले जाता और भारतीय जनता पार्टी का स्वप्न इतना बड़ा जीतने के बाद भी फेल हो जाता। यानी कि yogi adityanath ने भारतीय जनता पार्टी और RSS की बांह मरोड़ी हुई है उत्तर प्रदेश में। और तो और पिछले एक साल में देखिए, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये वहां के लोग कहते हैं कि इतने ब्राह्मण मरवा दिए। वो तो विकास दुबे को भी लेकर के चले हुए हैं कि विकास दुबे को क्यों मरवा दिया, गुंडा था तो था। भारतीय जनता पार्टी में गुंडे हैं क्या? हर गांव देहात में जो गुंडा हो भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है, सरकार बदल जाएगी तो उस सरकार से जुड़ा हो जाता है, कोई नई बात तो है नहीं, खाली यूपी की नहीं पूरे देश की बात है ये तो। पूरे देश में कहीं कोई साधु होता है तो कहीं गुंडा होता है, ये तो बड़ी नॉर्मल बात है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जब अपने ही फायदे के लोगों को मरवाना शुरू कर दिया, क्यों? क्योंकि yogi adityanath ने कहा मारो। अब इस समय यह हाल है पिछले एक साल के अंदर कि उत्तर प्रदेश, माफ कीजिएगा, लेकिन जो ब्राह्मण समाज है वो yogi adityanath से एकदम खफा है, नाखुश है। किसान नाखुश है। जितने भी अनफॉर्चुनेट निचली जाति के लोग कहलाते हैं, शब्द का इस्तेमाल सही करना चाहता था, नाखुश है। दूसरे धर्म के लोग नाखुश हैं। RSS के लोग नाखुश हैं। कभी कभी देखा है कि RSS के किसी भी आदमी का काम किया हो? मैं कोई RSS का प्रशंसक नहीं हूं, कतई नहीं हूं। कम से कम yogi adityanath को होना चाहिए था। वो दूसरा मोदी बनने निकला है। जैसे मोदी जी देश के अंदर अपना स्वयं का राज चलाना चाहते हैं, वैसे yogi adityanath यहां चलाना चाहते हैं और वही कर रहे हैं। इन्होंने अपनी इसी वजह से योगी सेना, वो हिंदू वाहिनी है वो तो छोड़ दीजिए, वो तो पिक्चर में ही नहीं है। इन्होंने अपनी एक योगी सेना बना दी, फलाना बना दिया, क्योंकि इन्हें पता था कि किसी भी हाल में हो सकता है भारतीय जनता पार्टी जब दोबारा इलेक्शन आएंगे पांच साल पूरे होने पे, तो इनको सीएम कैंडिडेट ना रखे, इसलिए इन्होंने ओवरटेक करने की कोशिश करी। अब इस घर्षण के अंदर, ये जो ओवरटेक करने की कोशिश करी, इसके अंदर ये हुआ कि अंदर खाने इंटरनल आंतरिक मामला जो होता है उसमें भारतीय जनता पार्टी और yogi adityanath के फैक्शन में फ्रिक्शन हो गया। नहीं दिखाएगा मीडिया, मैं बता रहा हूं आपको। मान के चलिए इसका सीधा सीधा फायदा समाजवादी पार्टी को होता है। उत्तर प्रदेश की राजनीति की डायनेमिक्स अलग है, हर हर राज्य की डायनेमिक्स अलग होते हैं। जब मायावती आई थी आ, पावर में, फुल मेजोरिटी से आई थी। akhilesh yadav आए थे, फुल मेजोरिटी से आए थे। yogi adityanath आए, फुल मेजोरिटी से आए। यानी उत्तर प्रदेश अब वो वोट करने लगा है कि जाएगा तो सब एक तरफ जाएगा, और इसीलिए अब जब नहीं जाएगा तो वो yogi adityanath की तरफ नहीं जाएगा।
आपकी आवाज।